है अब्रिवन वेल्कम बैक तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे एक्स्प्लेनेशन की और यह हमारा फाइनल एपिसोड है अगर आपको इसके सीजन टू चाहिए तो मुझे इस वीडियो में टू के लाइक चाहिए ही चाहिए तो ही तो मैं इसके नेक्स सीजन को एक्स्प्ले करने का सोचूँगी और हाँ आगे मैं कहते हूं वीडियो अगर आपको पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करना कमेंट करना और वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करना और साथी साथ बेल आइकन भी प्रेस कर देंना जिससे आपको मेरे चे खड़े होते हैं तो वेंजी और जिन्वे आके उन लोग को हटाते हैं और जिन्वे चूजिया के पास आके बोलती है चूजिया गुड लग मैं तुम्हें फाइनल्स में देख रूँगी गाइज इसका मतलब हमारी चूजिया फाइनल राउंड में पहुंच गई है तो मेंसा सोचती हूं मेरे रिवैल मेरी टाइसन है तो जिन्वे बोलती है स्ट्रबन मैं तुम्हें देख लूँगी फाइनल्स में तो कोई लड़गा आके बोलता है चूजिया जिन्वे इधर देखो और वो दोनों तो ऐसे पोस्ट देती है गाइस लाइक वो दोनों तो जियाउनान बोलती है चूजिया क्या करूँ मुझे लगता है मैं सच में जियांग चैन्चवान से प्यार करने लगी हूँ इस टाइम ये ट्रू लव है तो जियाउनान बोलती है ये सेम नहीं इस टाइम ये सच्चा वाला प्यार है चूजिया बोलती है मैं समझ गई अगर मेरे पास टाइम रहेगा तो मैं तुम्हारे हेल्प करूंगी तो फिर हम लोग छूजिया को क्लासरूमा आते हुए देखते हैं जहां ज्यांग रेन बोलता है छूजिया इधर आओ और उधर उसका ब्रेंच के पास लेके जाता है इसमें बहुत कुछ रखा हुआ था तो छूजिया बोलती है ये क्या है ज्यांग रेन बोलता है ये सब तुम्हें तुम्हारे फैंस ने अड्माइड्स नहीं दिये देखो फूल है सनेक्स भी है छूजिया तुम और जादा पॉपलर हो रही हो जो तुम्हारा फर्स्ट फैन है वो मैं हूँ और मैं काफी प्राउट फिल कर रहा हूँ और छूजिया वो सारे समान उसे दे देती है और फिर हम ब्यूटी कॉंटेस्ट का सीन देखते हैं जहा फिर स्टुडेंट्स टीचर प्रेजेंट करेंगे और फिर हम लोग वोट करेंगे उन लोगों के लिए अब मैं और कुछ नहीं बोलूँगा तो अभी मैं अनाउंस करता हूं कि फाइनल्स ऑफिशली स्टार्ट हो गई है तो फिर कंटेस्टन जो होती है वो जिनवे थी व एक अच्छा इंसान बनने के लिए मुझे उमीद है कि आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे ठैंक यू और उसका स्पीच यहीं एंड हो जाता है और सब को उसके लिए क्लैप करते हैं और फिर वो अंदर आती है तो वैंजी बोलती है यह तैयार हो गया है तो वैंजी बोलती है रुदे लें को दिने पाज यहां सब को दिखा दूंगे कि तुम सच में हो का रूसर हो और हमारी से कैंड कंटेस्टन होती है घर अन्य हमारी लिटल चूज़िया כह अपना सपीच स्टाब करती है और मैं मैं ओरिजिनली यहां से नहीं Minhे आसा लगता है कि मैं यहां से नहीं हूँ, मैं इसे एक सपने के जैसा फील करती हूँ, यहां सब कुछ अन्रियालेस्टिक लगता है, क्यूंकि मैं बिल्ली के कान के गली नामक प्लेस में रहा करती थी, और तुरन पीछे कोई वीडियो चलाने लगती है, जो छूजिया के पहले वाले लाइफ स्टाइल की जैसा कि आप लोगों ने देखा, वो इनसान जो इस रिकार्डिंग में है, वो मैं हूँ, मैं एक बिल्ली के कान के नामक प्लेस में रहती थी, अपने मॉम के साथ, हम लोग एक बहुत छोटे रूम में रहते, मेरे डैड हमें छोड़ के चले गए थे, जब मैं छोटी थे, मेरे पास उनली मेरी मॉम थी, जब छोटी तो मैं बच्चों से बुली हो जाती थी, बट मुझे पता था कि मेरी वारेट होगी, तो जब भी उन लोगों का खतम होता था, तो मैं अपने फेस कवर करके जाती थी, अपने घर भी काउज मुझे चोट लगी थी, मैं नहीं चा अपड़े के डर्स को ब्रश करके हटा कि अपने घर जाती थी बट बाद में मैंने देखा मेरी मॉम बुली हो रही थी एले में बट वो जब घर आई तो उनके फेस में स्माइल था और उन्होंने कहा छूजिया तुम्हें हैपिली राइफ जीना होगा be strong क्योंकि हैपि इंसान के पास strong heart होता है दूसरों के पारे में मत सोचो सो अभी मैं और स्ट्रॉंग बनूंगी मैंने टेक वांडो सीखा है अपने आपको प्रोटेक्ट करने के लिए और अपने मॉम को प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने खुद से ड्रेस अप किया है ऐसा कि मैं दिखा सकूं कि मैं स्ट्रॉंग हूँ मुझे कोई फर्क नहीं पड करते हुए तुम लोग को ट्राय करना है स्ट्रॉंग बर ना इंडिपेंडेंट और इंडिवीज्वल एंड ऐसे अपनी लाइफ जी ओ जैसे तुम्हें जीना है और याद रखना है पी रहना है और प्रिंसिपल तुरंट क्लैप करते हैं और बाग की सारे क्लैप करते हैं को ठ्रैस मिले ही रहा ता जिया और ऑनान बोलती है तुम्हें ठ्रैस कि घ्र्रिया और क begitu थोड़िया में करते हैं या उस द्रैस कि देखती है तो ज्याउनान बोलती है इंचूजिया तुम नेक्स्ट हो अब हम लोग क्या करेंगे तो जिन्वे वहाँ के बोलती है इंचूजिया तुम्हे जरूर हार्ड वर्क किया होगा भूलना मत मैंने पहले ही का था और ये बोलके वो वहाँ से चली जाती है तो एक लड़का आके बोलता है क्या हुआ तो छूजिया बोलती है क्या आपके पास एक स्विंग मशीन है तो लड़का बोलता है स्विंग मशीन उधर होगा स्टोरेज रूम में और छूजिया स्टोरेज रूम की तरफ जाती है तो ज्यावनान भी उसके पीछे पीछे जात तो जियानन लू को बोलती है यंग मास्टर क्यों लूँ अब हम लोग क्या करेंगे लूँ वहां से चला जाता है और हम लोग छूजिया को देखते हैं जो अपने कपड़े को सी रही तो लिंग्षा उसके पास आता है और बोलता है चलो मेरे साथ हम लोग एक न्यू खरीद यहां टाइम नहीं बचा है तो चूजिया बोलती है लिंग्स आओ क्या तुम मेरे लिए थोड़ा सा टाइम खरीच सकते हो तो वहां लू आके बोलता है आल राइट मैं कर लूँ गा तुम लास्ट में करोगी बट इस ड्रेस के साथ क्या तुम एक विकारी की प्ले करोगी तो चुजिया बोलती है क्या तुम मेरे लिए एक favor करोगे क्या तुम्हारे पास अभी भी projection है क्यू लू इस time last time जैसा करो क्या तुम करोगे तो वो मुंडी हिलाता है जो ना के side था तो चुजिया बोलती है क्या हुआ तो लू बोलता है अगर हम लोग इसमें थोड़ा और effort डालेंगे तो ये उतना भी बुरा नहीं होगा तो चुजिया बोलती है बर्ट तुलू बोलता है ये ठीक है जल्दी करो तुम करो चुजिया रोने लगती है तो लू वापिस बोलता है क्या मत रो ये टाइम नहीं है ये करने का तो लू वहाँ से जाने लगता है और पीछ मुड के बोलता है राइड चुजिया ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टा वास्तव में ABC गीत के समान धून है और ये बोलके वो वहाँ से चला जाता है और फिर हम लोग जियाउनान को देखते है जो बोल रही थी मेरी चुजिया क्या होने वाला है ट्स ओके तुम्हारे पस दो वाइड नाइट्स है मेरे क्या हुआ कहा है मेरा प्रिंस जियांग और वो अपने शैड़ो को बोलने लगती है जियांग चैंचुए मैं तुम्हें पसंद करती हुँ अगर कोई TUMHBULQ बुली करेगा तो तुम सिर्फ मेरा नाम ले ले ना नई यह बहुत लुशच जैसा हुआ मिष्टर जियांग मैं तुम्हारे साथ होना चाते हूं नहीं ये काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है मैंग ज्याउनान क्यों तुम तुम इतनी तीमीद हो और वो कोई आवास सुनती है जो दूसरे साइट से आ रही थी जहां वो बोल रहा था छूजिया मैं तुम्हें पसंद करता हूँ जहां ज्याउनान जाके देखती है तो गाइस वो कौन था पता है वो ज्याउन चैन च्वान था जो प्रैक्टिस कर रहा था छूजिया को प्रपोस्ट करने और ज्याउनान को ये देखके काफी बुरा फील होता है होगा भी क्यों नहीं जिसे वो पसंद करती है सब उसे फ्रेंड जोन करके उसकी ही फ्रेंड के पास चले जाते है तो इदर चूजिया कपड़े सी ही रही थी कि उसके पास किसी का कॉल आता है जो उसे पूस्ता है क्या ये एन्चूजिया है चूजिया बोलती है हाँ मैं चूजिया हूँ तो वो बोलता है क्या तुम्हें इंफरमेशन चाहिए तुम्हारे फादा के बारे में तो चूजिया बोलती है हाँ तो वो आदमी बोलता है चलो बाते कर तो चूजिया बोलती है तुम कहा हो तो वो आदमी बोलता है मैं बाहिर हूँ अडिटोरियम में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ तो चूजिया उस आदमी के पास जाने के लिए निकलती है अपना काम छोड़के इधर जियांग रेन बोलता है चलो वेलकम करते है हमारे लास्ट कॉम्पेटिटर को स्टेज में लू आता है और प्यानो करने लगता है जियांग रेन वहीं लाइट अन कर देता है जिससे स्पेस का नजारा लगने लगता है और वो काफी ब्यूटिफल था वहाँ एक लड़की आती है जो आँख में मास्क लगा के आती है और उसके पास लू आता है तो जियांग रेन लू को एक माइक देता है तो लू बोलता है चूज या एक्चली में मैं हमेशा तुमें कुछ बोलना चाहता था बट मुझे कभी चांस नहीं मिला मैंने आज तुमारा पाफॉर्मनस देखा और तुमारी स्टोरी सुनी मैंने तुमारे एक डिफरेंट साइट देखा जो इस इंपोर्टेन दिन में मैं तुमें वो बोलूँगा जो मैं तुमें कहना चाहता था और वो उस टाइम माइक में बोलता है छूजिया एक्स चली जो मैं कहना चाहता था वो लड़की अपना मास्ट खोलती है और वो लड़की कोई और नहीं थी वो लूकी एक्स थी तो जिन्वे का रियाक्शन देखने लायक था और वो बोलती है जियांग मैं क्यों तुम वाप पास ही चल रहा हूं तुम्हारे लेफ साइड में क्या तुम्हें हम लोग को देखना है तो छूजा बोलती है कहां हो तुम वाद भी बोलता है हम लोग आलमोस्ट यहां है और एक कारा के उसे वहां से उठा कर लेके चला जाता है जबरदस्ती और यह फाइनल एपिसोड य मैं इसके अगले वाले सीजन में बताऊंगी कि इससे आगे क्या होने वाला है सो थैंक यू फोर दिस वाचिंग दिस ड्रामा